हेलो फ्रेंड्स, मैं Manav Ahuja, international motivational speaker, business coach, business strategist, management consultant आज हूं आपके साथ। स्पेशली ये वीडियो sales वालों के लिए बना रहा हूं, ऐसे बिजनेसमैन, ऐसे एंटरप्रेन्योर्स, ऐसे प्रोफेशनल्स के लिए बना रहा हूं जिनको sales करने में प्रॉब्लम आती है या जो अपने टारगेट सेट करने में घबराते हैं या फिर अपनी कंपनी को बहुत बड़ा बनाने में बहुत टेंशन ले लेते हैं कि कैसे ज्यादा से ज्यादा रेवेन्यू कंपनी में लाया जाए, किस तरह से अपने टारगेट्स अचीव की जाएं। स्पेशली network marketing वाले या ऐसे प्रोफेशनल्स जो बैंकिंग, sales, किसी भी तरह की sales ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हैं जहां उनको टारगेट्स को अचीव करने में बहुत मेहनत करनी पड़ती है। ध्यान से सुनिएगा, कुछ चार पांच स्टेप्स में मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि कैसे आप अपने लिए बड़े से बड़ा टारगेट सेट कर सकते हैं, उसको अचीव कर सकते हैं, अपनी लाइफ को एंजॉय कर सकते हैं। हमारे भारतवर्ष के सबसे बुद्धिमान व्यक्तियों में से एक Chanakya pandit, उनके द्वारा दिए गए कुछ ज्ञान की बातें, कुछ sales स्पेशल टेक्निक्स के द्वारा कोई भी इंसान बहुत सक्सेसफुल बन सकता है। वो टिप्स शेयर करने जा रहा हूं, वो स्टेप्स शेयर करने जा रहा हूं। एक समय की बात है जब बहुत ही सक्सेसफुल व्यक्ति एक कॉलेज में गया एज अ चीफ गेस्ट, तो बहुत सारे स्टूडेंट से उसका इंटरेक्शन हुआ। फाइनली जब वो एक लास्ट सीनियर मोस्ट क्लास में गया तो वहां पर कुछ स्टूडेंट्स थे। उन स्टूडेंट्स को मिलने के बाद उनमें से एक स्टूडेंट ने उस सक्सेसफुल व्यक्ति से पूछा, सर क्या मैं कभी लाइफ में सक्सेसफुल हो पाऊंगा? तो उसने उस स्टूडेंट से पूछा, आपको क्या लगता है कि क्या आप सक्सेसफुल हो पाएंगे? तो उसने कहा, सर मुझे बहुत डर लगता है, मुझे समझ नहीं आता मैं क्या करूं। तो उस स्टूडेंट ने जवाब दिया कि सर मुझे लगता है कि शायद मैं सक्सेसफुल हो पाऊंगा, हो सकता है मैं सक्सेसफुल ना हो पाऊं। तो उस अमीर व्यक्ति ने, उस सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर ने इस स्टूडेंट को बोला कि आप डेफिनेटली सक्सेसफुल नहीं हो पाएंगे। इस कॉन्वर्सेशन को सुनने के बाद साथ बैठा स्टूडेंट अपने आप को रोक नहीं पाया, वो खड़ा हो गया और उसने बोला उस अमीर व्यक्ति से कि सर लेकिन मुझे लगता है कि मैं बहुत सक्सेसफुल हो पाऊंगा और मैं हर वो चीज अचीव कर पाऊंगा जो लाइफ में अचीव करना चाहता हूं। मुझे किसी भी व्यक्ति की अप्रूवल की जरूरत नहीं है, ना ही मुझे आप जैसे अमीर व्यक्ति से भी अप्रूवल लेने की जरूरत है, क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरा जज्बा है, मेरी जिद है, मेरे अंदर वो माइंडसेट है, वो कॉन्फिडेंस है कि मैं अपने आप को एक बहुत सक्सेसफुल व्यक्ति के रूप में एक दिन देखूंगा। तो इसी बात पर उस सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर ने उस बच्चे से पूछा कि बेटा एक बात बताओ, क्या तुम्हारे पास ऐसा कोई सीक्रेट है या ऐसी कोई टेक्निक है जिससे तुम इतना कॉन्फिडेंटली बोल सकते हो कि तुम डेफिनेटली सक्सेसफुल हो पाओगे? तो उस बच्चे ने जवाब दिया, नहीं सर, आज मेरे पास कोई टेक्निक, कोई आइडिया, कोई business आइडिया नहीं है जिससे मैं आपको यह बता पाऊं कि मैं सक्सेसफुल होऊंगा, लेकिन मुझे अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है, मुझे अपने अंदर एक जज्बा दिखता है, एक जिद दिखती है, क्योंकि मैं जानता हूं कि मेरे अंदर वो काबिलियत है और कुछ काबिलियत मैं हासिल कर लूंगा, मैं लर्निंग्स ले लूंगा, जिसके बेसिस पर आज नहीं तो कुछ साल के बाद मैं एक अपने आप को सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर, एक बहुत बड़े व्यक्ति के रूप में देखना चाहूंगा और ये मैं करके रहूंगा क्योंकि ये मेरा सपना है, मेरा बहुत सिंसियर ड्रीम है, मेरी लाइफ का ये गोल है। तो इस बात पर वो अमीर व्यक्ति बहुत खुश हुआ। उसने बोला, शाबाश बेटा, तुम डेफिनेटली बहुत सक्सेसफुल व्यक्ति बनोगे एक दिन अपनी लाइफ में, अपने करियर में। इस जज्बे, इस जिद को छोड़ना मत। देखिए, मैं नाम तो नहीं लूंगा, लेकिन वही बच्चा जो बहुत कॉन्फिडेंट था, आगे चलकर फ्यूचर में इस विश्व का बहुत ही फेमस और बहुत ही अमीर व्यक्तियों में से उसकी गिनती होने लगी। तो यह है punch line number one, self approval. सबसे जरूरी है हमारी success के लिए सेल्फ अप्रूवल। हमें किसी और के अप्रूवल, सजेशन के ऊपर डिपेंड होने की जरूरत नहीं है। अगर हम खुद से कॉन्फिडेंस हैं, अपने ऊपर भरोसा है, तो हम सक्सेसफुल जरूर होंगे। ये Chanakya pandit हमें सिखाते हैं अपनी नीतियों के द्वारा, अपने ज्ञान के द्वारा कि सेल्फ अप्रूवल अगर आप खुद को देते हैं तो आप डेफिनेटली सक्सेसफुल होंगे। इस पंच लाइन को ध्यान से नोट कीजिएगा, it is always better to believe in yourself than doubt yourself. दूसरा और बहुत ही स्ट्रॉन्ग पॉइंट, बहुत ध्यान से सुनिएगा, your presence of mind can make you win worst of the battles in life. जी हां, आपकी बुद्धिमत्ता, आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड आपको बड़े से बड़े खतरे से, बड़ी से बड़ी चुनौती से बाहर निकाल सकता है। एक और छोटी सी स्टोरी सुनाता हूं। एक समय की बात है जब Chanakya pandit छोटे थे, अपने गुरु के पास गए, बहुत सारे बच्चे थे वहां पर। तो गुरु ने एक टेस्ट दिया सबको। उन्होंने कहा कि ये टोकरी है, इस टोकरी में पानी भर के लाओ क्योंकि गुरुकुल को साफ करना है। मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने सोचा ये कैसा टेस्ट है, भला ये भी कोई पास कर सकता है। लक्कड़ की टोकरी, एक केन से बनी हुई टोकरी के अंदर पानी रुकेगा कैसे, वो तो निकल जाएगा। लेकिन फिर भी सारे स्टूडेंट्स नदी के पास गए, लेकिन वहां जाकर के उनको लगा कि आइडिया ही बेकार है, ऐसा हो ही नहीं सकता। तो वहीं टोकरी छोड़कर वो चले गए, कुछ टोकरी लेके वापस चले गए और गुरुजी को बोला, गुरुजी हमसे ना हो पाएगा, ये तो बहुत मुश्किल काम है, ये तो प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन Chanakya pandit वहीं रुके रहे। उन्होंने दिमाग लगाया कि मैं कैसे अपने बॉस की, अपने गुरु की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करूं और इस काम को पूरी तरह से अंजाम तक लेके जाऊं। इसीलिए उन्होंने वेट किया। उन्होंने क्या किया, उन्होंने टोकरी को नदी के अंदर डाल दिया और नदी के अंदर डाल करके छोड़ दिया। वास्तव में हुआ क्या कि पानी के बहते रहने से टोकरी फूल गई। टोकरी इतनी फूल गई कि उसका अंदर का जो बांस था, उसके अंदर का जो बैम्बू था जिससे वो टोकरी बनी थी, वो इतना फूल गया कि उसने अपने आप को टाइट कर लिया और पानी उसमें स्टोर हो गया। सुबह टोकरी लेकर के Chanakya pandit अपने गुरुजी के पास गए और बोले, गुरुदेव मैंने आपकी आज्ञा का पालन किया, आपने जैसा कहा मैंने आपके शब्दों पर विश्वास रखा और अपनी मेहनत से, अपनी प्रेजेंस ऑफ माइंड से मैं आपकी सेवा में उपस्थित हूं। गुरु बहुत खुश हुए। लाइफ में किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालने के लिए आपके अंदर प्रेजेंस ऑफ माइंड होना बहुत ही आवश्यक है। दोस्तों, क्योंकि sales का प्रोफेशन कुछ ऐसा है कि हर महीने नया टारगेट, हर महीने नई अचीवमेंट, तो बार बार एक ही काम को करते रहने में कभी कभी व्यक्ति बोर हो सकता है। लेकिन अगर आप अपनी इनोवेशन को अप्लाई करते रहेंगे, अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड को अप्लाई करते रहेंगे, अपनी नई नई टेक्निक्स को अप्लाई करते रहेंगे अपने बिजनेस को बढ़ाने में, तो आपको आसानी होगी। हर महीने नया टारगेट, नई sales जनरेट करना आसान नहीं होता, लेकिन आप अपनी बुद्धि के द्वारा, देखिए एक बात को हमेशा याद रखिएगा कि प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सोचना एक अलग चीज है और उस सॉल्यूशन तक जल्द से जल्द पहुंचना दूसरी चीज है। ये दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इसीलिए मैं आपको यह कहना चाहता हूं कि अपनी बुद्धिमत्ता का, अपनी प्रेजेंस ऑफ माइंड का जल्द से जल्द इस्तेमाल करके, इनोवेटिव थिंकिंग को अप्लाई करके जल्द से जल्द सॉल्यूशन सोचिए और उस तक पहुंचने की कोशिश कीजिए। इसी में आपकी जीत है। तीसरा और बहुत ही शानदार पॉइंट, बीट the best. जी हां, बीट the best का मतलब है कि जो बेस्ट व्यक्ति है उसे मारिए। जी नहीं, एक्चुअली इसका मतलब है कि ऐसे व्यक्ति को ढूंढिए जो टॉप परफॉर्मर है। आप ये सोचिए कि पॉजिटिव वे में बिना किसी का नुकसान किए कैसे आप उसका रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं, कैसे उसको बीट कर सकते हैं परफॉर्मेंस में। एक sales के बंदे के लिए, sales ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े हुए हर व्यक्ति के लिए, हर उस बिजनेसमैन, हर उस प्रोफेशनल के लिए बहुत जरूरी है कि वो हर महीने अपना ही रिकॉर्ड तोड़े। सबसे पहले ऐसे लोगों को आइडेंटिफाई कीजिए किन लोगों के साथ आपको रहना है। हमेशा याद रखिएगा कि अगर आपके आसपास के लोग बुद्धि में आपसे कम है, आप लाइफ में कुछ नहीं सीख पाएंगे। आपको हमेशा ये लगेगा इनसे ज्यादा तो मैं जानता हूं, इसमें आपको सीखने को कुछ नहीं मिलेगा। कोशिश कीजिए ऐसे लोगों के साथ रहने की जो आपसे ज्यादा इंटेलिजेंट हो, आपसे ज्यादा कैपेबल हो, सो that आप हमेशा एक लर्निंग कर्व की तरफ चलें और अपने आप को नई इंफॉर्मेशन से, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन से, अपडेटेड इंफॉर्मेशन से अपने माइंड को फीड करते रहें। इससे आपकी कॉम्पिटिटिवनेस और बढ़ेगी, आपकी क्षमता और बढ़ेगी। Beat the best is the key to success. एक बार फिर कंक्लूड कर देता हूं, बहुत आसान है इस बात को समझना कि जो भी टॉप परफॉर्मर है उसको चुनिए, उससे बेटर परफॉर्म कीजिए और उससे बेटर परफॉर्म करने के बाद आप एक रिकॉर्ड कायम करेंगे और नेक्स्ट टाइम अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दीजिए। हर महीने नया टारगेट, नया अचीवमेंट, नया रिकॉर्ड, उससे बेटर करूंगा, उससे बेटर करूंगा, उससे बेटर करूंगा, यह अप्रोच रखनी है। कंपटीशन बाकियों के साथ हो ना हो, अपने साथ जरूर होना चाहिए सक्सेसफुल होने के लिए। और अब आता है चौथा और लास्ट पॉइंट जो कि सबसे जरूरी है, remain passionate and enthusiastic all the time. जी हां, अपने जुनून को मत छोड़िए और हमेशा उत्साह को बनाए रखिए। पिछला महीना जैसा गया गया, वो हिस्ट्री हो गया, अभी नया मंथ है, नया टारगेट है, इसको अचीव कीजिए। देखिए अपने आसपास हर वो चीज जो आप अपने यूज में ले सकते हैं, पॉजिटिव वे में, कंस्ट्रक्टिव वे में, बिना किसी को तंग किए, बिना किसी का नुकसान किए, आप उस हर रिसोर्स को अपनी success की तरफ ड्राइव कीजिए, अपनी हेल्प खुद कीजिए, रिसोर्सेज से हेल्प लीजिए जहां पर किसी को प्रॉब्लम ना हो। हर तरीके से एक पॉजिटिव वे में अपने जुनून को बनाए रखिए, उत्साह को बनाए रखिए, अपनी कामयाबी की तरफ दौड़ते रहिए, दौड़ते रहिए। देखिए, आपकी पास्ट परफॉर्मेंस जैसी मर्जी रही हो, वो इस चीज के गवाह नहीं है, वो इस चीज को डिसाइड नहीं करती कि आपकी फ्यूचर परफॉर्मेंस कैसी होगी। आप खुद जिम्मेदारी लेंगे अगर आप अपना एंथुसियाज्म बना के रखेंगे, अगर आप अपने गोल की तरफ पैशनेट रहेंगे तो आप डेफिनेटली अचीव करेंगे। Sales एक ऐसा जुनून है जो एक बार दिमाग में घुस गया, जिसने success को टेस्ट कर लिया, उसको फिर वो रोज चाहिए, हर महीने चाहिए, हर हफ्ते चाहिए, हर मोमेंट चाहिए, हर घंटे चाहिए। ऐसा sales का व्यक्ति जो हमेशा उत्साहित रहता है, अपने गोल की तरफ भागता रहता है, आसपास की प्रॉब्लम्स की परवाह ना करते हुए सॉल्यूशन को सोचता रहता है, हमेशा सक्सेसफुल होता ही है। और सच बात तो यह है कि अगर आप sales की फील्ड में हैं या लाइफ में किसी भी फील्ड में हैं, आप अपने एंथुसियाज्म को कम नहीं होने दे सकते। अगर आपका उत्साह ही गिर गया तो आपको सक्सेसफुल कोई भी नहीं बना सकता। आप खुद जिम्मेदार हैं अपनी success और अपने फेलियर के लिए। लेकिन इस सब चीजों के बाद भी एक और जरूरी बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि do not stop when you are tired, you should stop when you are done. आपकी सहूलियत के लिए चारों पॉइंट्स को एक बार फिर रिवाइज कर रहा हूं। सबसे पहला point, self approval is must for your personal growth, personal achievement. Second point, presence of mind is must for your personal growth, personal achievement. Third point, competitive approach यानी कि beat the best is very important for you to succeed in all areas of life. Fourth and most important, always keep up your enthusiasm and be passionate towards your goal. आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में आप लिखिए आपको क्या सीखने को मिला इस वीडियो से, क्या आपको अच्छा लगा, क्या लर्निंग्स रही आपकी इस वीडियो के द्वारा जिनको आप अपनी लाइफ में तुरंत इंप्लीमेंट करना चाहेंगे। इस वीडियो को हर उस इंसान तक पहुंचाना हम सबकी जिम्मेदारी है जो हमें लगता है कि किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है या फिर किसी टारगेट को अचीव करने में लगा है और मेहनत कर रहा है, लेकिन कभी-कभी उसको रिजल्ट नहीं मिलते तो वो डिमोरलाइज हो सकता है। इस चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को हिट कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले समय में मैं बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस बनाने वाला हूं जो हर स्टेप पर लाइफ में आपके काम आते रहेंगे, लर्निंग्स मिलती रहेंगी, सीखने को मिलता रहेगा। Always keep learning, keep training your mind to be successful in life. Thank you so much.